स्वागत है दोस्तों आपका कंफ्यूजन 9.2.11 में। दोस्तों यहाँ बिहार सरकार ने चालीस हज़ार शिक्षकों का नियोजन शेड्यूल जारी कर दिया है, जो बहुत दिनों से प्रतीक्षा की जा रही थी कि शिक्षकों का जो नियोजन होने वाला है हाई स्कूल और प्लस टू वगैरह में, तो उसका नियोजन कब से शुरू होगा, तो उसका पूरा शेड्यूल जारी हो चुका है। इसमें जो इंजीनियरिंग किए हुए हैं या फिर जो MBA किए हुए हैं, क्या उन्हें बीएड करना है, क्या उनके लिए बीएड का सर्टिफिकेट चाहिए, या फिर विभिन्न सेंट्रल या फिर स्टेट का जो टेट एग्ज़ाम होता है उस उसमें क्वालिफिकेशन क्या चाहिए, क्वालिफाई होना चाहिए, सारा डिटेल आज मैं इस वीडियो में बात करूंगा, पूरा न्यूज़ मैं दिखाऊंगा इसमें। तो अगर कोई भी व्यक्ति इस चैनल पर नए हैं तो कृपया करके इस चैनल को अभी तुरंत सब्सक्राइब कर लें, ताकि कोई भी नया वीडियो मैं अपलोड करूं तो उसका नोटिफिकेशन आपके मोबाइल में जल्द से जल्द पहुंच सके। चलिए तो यहाँ पे देख लेते हैं, बिहार का ये न्यूज़ है, राहत चालीस हज़ार शिक्षकों का नियोजन शेड्यूल जारी। यहाँ पे देख लीजिए डेट कब आया है, ट्यूसडे जुलाई दो 2019 को ये अपडेट हुआ है, छः बज के पैंतालीस इंडियन स्टैंडर्ड टाइम पे। तो यानी कि एकदम तुरंत का ताज़ा न्यूज़ है। तो चलिए पूरा डिटेल देख लेते हैं क्या कहा गया है। शिक्षा विभाग ने सोमवार को छठे चरण के शिक्षकों के नियोजन का शेड्यूल जारी कर दिया, यानी कि ये छठा चरण है। विधानमंडल का विधानमंडल का मानसून सत्र की समाप्ति के तुरंत बाद 29 जुलाई से छठे चरण के तहत माध्यमिक हाई स्कूल व उच्च माध्यमिक प्लस टू शिक्षकों के 35 से चालीस हजार रिक्त पदों पर नियुक्ति होगी। खास बात यह है कि राज्य शिक्षक पात्रता परीक्षा STET 2012 उत्तीर्ण जिन अभ्यर्थियों की उत्तीर्णता प्रमाण पत्र की वैधता जून 2019 में समाप्त हो गई थी और इसे जून 2021 तक विस्तारित किया गया था, उनके लिए शिक्षक बनने का एक सुनहरा अवसर राज्य सरकार ने उपलब्ध करा दिया है। गौरतलब है कि मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने एक माह पहले गत एक जून को समीक्षा बैठक में इस बाबत निर्देश दिए थे। छठे चरण के शिक्षक नियोजन के तहत कार्रवाई तो दफ्तरी कार्रवाई तो 29 जुलाई से ही आरंभ हो जाएगी और चार माह और चार माह में यह पूरी होगी। राज्य के सरकारी हाई स्कूल व प्लस टू में नियुक्ति की चाह रखने वाले अभ्यर्थियों को आवेदन का मौका 27 अगस्त से मिलेगा। 27 अगस्त से 26 सितंबर तक करीब एक माह तक आवेदन लिए जाएंगे तथा विभिन्न प्रक्रियाओं से गुजरते हुए नियोजन इकाइयों द्वारा 29 नवंबर को नियुक्ति पत्र बांटे जाएंगे।
शिक्षा विभाग के उप सचिव अरशद फिरोज द्वारा सोमवार को जारी अधिसूचना के मुताबिक 29 जुलाई तक जिलों में नियोजनवार रिक्त पदों की गणना करेंगे। तीन अगस्त को राज्य स्तरीय नियोजन प्रशिक्षण होगा। जिला स्तर पर कर्मियों के लिए यह ट्रेनिंग 6 अगस्त को होगा। 9 अगस्त को जिलावार रिक्त पदों के रोस्टर पंजी तैयार होंगे। 16 अगस्त को आर डी टी ई के स्तर पर रोस्टर क्लियरेंस होगा। 21 अगस्त को जिला कोटिवार व विषयवार रिक्ति की सूचना नियोजन इकाइयों को भेजेंगे। 26 अगस्त को नियोजन इकाइयाँ विषयवार रिक्ति की सूचना प्रकाशित करेंगे। नियुक्ति में महिलाओं को 35 फीसदी का आरक्षण मिलेगा। शेष आरक्षण सामान्य प्रशासन विभाग द्वारा निर्गत अधिसूचना के अनुरूप है। यहाँ पे क्या क्या एजुकेशनल क्वालिफिकेशन है यानी अर्हता है वो देख लीजिए। हाई स्कूल शिक्षक के लिए स्नातक बीएड एस सी ई टी उत्तीर्ण, प्लस टू के लिए स्नातकोत्तर बीएड STET टू उत्तीर्ण। संगीत, नृत्य, ललित कला, कंप्यूटर, शारीरिक शिक्षक के लिए बीएड होना जरूरी नहीं है। संबंधित विषयों में प्रशिक्षण की डिग्री वांछित। आयु सीमा न्यूनतम 21 वर्ष, अधिकतम आयु सीमा सामान्य प्रशासन द्वारा निर्धारित। दिव्यांग व बीएड प्रशिक्षित को 10 वर्ष की छूट। संगीत शिक्षक के लिए जिनकी उम्र सीमा के अधीन 2012 STET के समय थी, उनके लिए छठे चरण में भी अधिकतम सीमा उम्र सीमा की यह छूट लागू की गई है। ये खास बातें हैं इसमें। 31 दिसंबर 2018 तक उपलब्ध विषयवार शिक्षकों के रिक्त पदों पर नियोजन होंगे। 1000 में से चौथे पांचवें चरण में रिक्त रह गए कंप्यूटर शिक्षकों के पदों पर नियुक्ति होगी। प्लस टू के वाणिज्य संकाय में केवल MBA डिग्रीधारी नियुक्त नहीं होंगे। अगर जो केवल MBA किए हुए हैं वो प्लस टू में वाणिज्य संकाय में नियुक्त नहीं होंगे। इसके लिए आपको mcom एवं bed होना अनिवार्य है। इंजीनियरिंग में स्नातक जिसमें विज्ञान और गणित की विशेषज्ञता हो तथा बीएड एवं STET उत्तीर्ण हो, गणित विषय में माध्यमिक शिक्षक के पद पर नियोजित हो सकते हैं। तो यहाँ अगर जो इंजीनियरिंग के छात्र हैं, यहाँ बीएड कंपलसरी कर दिया गया है और STET उत्तीर्ण होना आवश्यक कर दिया है। उन्हें केवल गणित विषय में माध्यमिक शिक्षक के पद पर नियोजित किया जा सकता है। तो दोस्तों, कैसा लगा ये पूरा न्यूज़? अगर आपको ये न्यूज़ अच्छा लगा तो कृपया अपने दोस्तों में इसे ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और लोगों को इसके बारे में बताएं, पूरी जानकारी दें और इस चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। इस वीडियो को देखने के लिए आप लोगों का बहुत बहुत शुक्रिया। आपका दिन मंगलमय हो। धन्यवाद।